तो स्वागत है आपका Civil Sathi हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी सिक्सटी का रिजल्ट आया है, तो तो हमने उसके भी इंटरव्यू करे हैं, जल्दी वो चैनल पे अपलोड करेंगे। सर का सिलेक्शन सिक्सटी सेवन BPSC में एक सौ दो रैंक के साथ हुआ है। सर का ये काफ़ी स्ट्रगल भरी जर्नी रही है, जैसे कि सर का सातवां आठवां टाइम था। तो ये तमाम प्रकार की बातें जानते हैं कि सर ने कितनी बार मेंस लगा, हर बार क्या गलतियां सर ने दोहराई कि बार बार उनका सिलेक्शन रुकता रहा। तो चलिए सर से जानते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। सर सबसे पहले नाम और एजुकेशन बैकग्राउंड।
अ, मेरा नाम नवीन कुमार हुआ और मैंने सोशोलॉजी से ग्रेजुएशन और मास्टर किया है।
जी जी, तो आपके माइंड में आइडिया कहाँ से आया कि मैं BPSC करूँ या यूपीएससी करूँ? आपके घर में कोई सिविल सेवा में है या फिर कोई बचपन से किसी ने बोला या कॉलेज में स्कूल में किसी ने?
अ, मेरे पापा अ, पढ़े लिखे हैं तो उन्होंने ही मोटिवेट किया था कि मैं सिविल सेवा की तैयारी करूँ। तो शुरुआत तो यूपीएससी से हुई, लेकिन जब दो तीन अटेम्प्ट नहीं हुए तो मैं BPSC की ओर मूव किया और फिर मैं BPSC पे ही रेगुलर वो कंसंट्रेटेड रहा।
जी, तो सर बात करें अटेम्प्ट की, तो आपने जैसे कि बताया मैं सात आठ अटेम्प्ट दे चुका हूँ, तो कितनी बार आपने Mains लिखा, कितनी बार इंटरव्यू तक पहुँचे?
अ, अ, मैं साठ बासठ BPSC से रेगुलर Mains दे रहा हूँ और अ, ये सड़सठवीं मेरा चौथा इंटरव्यू था और अ, इसमें फिर लास्टली मेरा फिर चयन हुआ।
जी, तो जैसे कि आपने बताया कि आप लगातार बासठ में तिरसठ में दे रहे हो Mains, चार बार इंटरव्यू दे चुके हो, तो आपको हर बार मेजर प्रॉब्लम क्या लगी? जैसे कभी Mains रुक जा रहा, कभी इंटरव्यू में आके आप फाइनल लिस्ट में नहीं आ रहे, तो क्या लगा कि मैं कहाँ गलती कर रहा हूँ? इस बार आपने क्या सुधार किए?
अ, इस बार मैंने काफ़ी सुधार किए थे। जैसे पहले मैं टेस्ट सीरीज नहीं करता था और इसके अलावा जो शुरुआत के जो साठ बासठ और तिरसठ में BPSC था, तो दो BPSC में मैं जो स्टैटिक्स के वो एक पोर्शन है पेपर फर्स्ट में, तो उसको मैं बिल्कुल ही इग्नोर करके चलता था। लेकिन इस बार मैं वो सभी चीज़ों को अच्छे से किया, टेस्ट सीरीज भी किया, तो इसलिए फिर मेरा सिलेक्शन आसानी से हो गया।
जी सर, बात करें स्ट्रैटेजी की, तो Prelims के लिए आपकी क्या स्ट्रैटेजी रही? क्योंकि आपने इतने सारे आ, मतलब एग्जाम दिए हैं BPSC के, तो हर बार बदलती रही या फिर आप सेम स्ट्रेटजी पे काम करते हैं? और जो न्यू एस्पिरेंट हैं या अभी तैयारी कर रहे हैं जिनका Prelims नहीं निकला एक दो टाइम में, तो क्या स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए उनको?
देखिए, मैंने यूपीएससी के Prelims के लिए एनसीईआरटी को बहुत अच्छे से पढ़ा था और टेस्ट भी लगाए थे यूपीएससी का, तो मुझे बहुत दिक्कत नहीं होती थी। BPSC के लिए स्पेशल कहें तो मैंने वो घटना चक्र का पूर्वावलोकन को पढ़ लिया था और साथ में जो लूसेंट बुक है तो उसको कर लेता था और बिहार स्पेशल की जो बुक आती है और घटना चक्र की जो करंट अफेयर्स की कंपाइलेशन आता है आठ से दस महीने का, तो इतना कर लेता था लास्ट में, तो चीज़ें आसान हो जाती थी।
जी। जी। जी।
रही बात जो नए बच्चे हैं उनको क्या करना चाहिए, तो उनको एनसीईआरटी को बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए, क्योंकि अब जो BPSC का Prelims का जो क्वेश्चन का स्टैंडर्ड है वो काफ़ी बढ़ चुका है।
जी।
और उस एन के साथ उनको घटना चक्र का जो पूर्वावलोकन है उसको अच्छे से पढ़ना चाहिए, साथ में लूसेंट और बिहार स्पेशल और करंट अफेयर्स को अच्छे से फोकस करना चाहिए। और अगर एग्ज़ाम एग्ज़ामिनेशन हॉल में जाकर स्ट्रेस होता है, वो उस प्रेशर को मैनेज नहीं कर पाते हैं, तो उनको चाहिए कि वो टेस्ट प्रैक्टिस, मॉक टेस्ट काफ़ी ज़्यादा करें, इससे उनका जो डर है वो ख़त्म हो जाएगा।
जी। बात करें टाइमिंग की, तो आपकी क्या टाइमिंग रहती है? आप डे पर्सन थे, नाइट पर्सन थे, कितने घंटे पढ़ने की कोशिश करते थे आप?
वो ज़्यादा नहीं, आठ से दस दस घंटे पढ़ाई हो जाती थी। अ, मैं ज़्यादा रात को ही पढ़ना पसंद करता हूँ, तो मेरा ये शेड्यूल होता था कि मैं रात को अच्छे से पढ़ता था और दिन की शुरुआत थोड़ा देर से होता था मेरा।
जी। जी। तो आप कितने घंटे पढ़ने की कोशिश करते?
मैं आठ से दस घंटे पढ़ लेता था वो, और वो कंटिन्यूटी मैं मेंटेन करता था, मेरी ये कोशिश रहती थी।
जी। और बात करें सोशल मीडिया की, तो आज के टाइम पे सोशल मीडिया सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है। तो कुछ लोग तैयारी के दौरान अपना इंस्टाग्राम, फेसबुक है या नहीं यूज करते या छोटा फ़ोन यूज करते हैं, तो क्या आ, अब ये सब अपने आप में कंट्रोल चीज़ें होती हैं या फिर यूज नहीं करनी चाहिए? आप करते थे या नहीं?
देखिए, अब तो एक तरह से आवश्यकता बन चुकी है, तो बहुत सारी चीज़ें जैसे यूट्यूब पे है तो ओनली ias का एडिटोरियल का डिस्कशन आता है, तो काफ़ी हेल्पफुल होता है एक एग्जामिनेशन के लिए या नॉलेज के लिए।
जी।
तो कहें तो मोबाइल हेल्पफुल है, लेकिन आपको कंट्रोल वे में यूज़ करना है।
जी।
ये नहीं कि बहुत ज़्यादा व्हाट्सअप या इंस्टाग्राम या फेसबुक पे अपना टाइम अगर वेस्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो फिर नुकसान होगा और वो आपको पीछे ले जाएगा।
जी। जी। तो सर बात करें अब Mains की हम, तो Mains के लिए आंसर राइटिंग की आपने, तो कितना ज़रूरी है, और जब Mains नज़दीक आता था तो आप कितनी आंसर राइटिंग को करने की कोशिश करती थी? क्या मॉक टेस्ट लगाया आपने Prelims और Mains के लिए?
देखिए, Prelims के लिए मॉक टेस्ट मैंने नहीं लगाया, लेकिन लगा लेना चाहिए, वो अच्छा रहता है। और Mains के लिए आ, मैं कहूँगा कि टेस्ट सीरीज बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप नहीं लगाते हैं तो वो फिर नुकसान होगा, फिर फाइनल सिलेक्शन कहीं ना कहीं फाइनल सिलेक्शन तक जाने में दिक्कत हो सकती है।
जी।
तो Mains के लिए जितना ज़्यादा आप टेस्ट लगाएंगे, आप खुद से ग्रुप में बैठ के लगाएं या फिर कोचिंग कहीं टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें, लेकिन लगाएं ज़रूर, तो वो बहुत ज़रूरी है।
तो आपने कितने मॉक टेस्ट लगाए अप्रोक्स इस साल, जो आपने जब एग्जाम देने से पहले?
आ, सर छठवीं के लिए मैंने आ, करीब बारह से पंद्रह टेस्ट लिखे होंगे।
बारह से पंद्रह, इतना सफिशिएंट है?
हाँ, इतना सफिशिएंट है और वो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है कि उसका क्या लेवल है।
जी।
तो बारह से पंद्रह टेस्ट में मेरा हो जाता था, फ्लो भी आ जाता था और सारी चीज़ें टाइमिंग मैनेज ये सब हो जाता था मेरा।
तो क्या होता है जैसे जब एग्जाम नज़दीक आता है तो इतना बड़ा सिलेबस होता है, हम तो पढ़ तो सकते नहीं उसको, तो क्या आपने इस सब के लिए शॉर्ट नोट बनाए थे? बनाए थे तो वो कितने ज़रूरी होते हैं?
देखिए, मैंने बनाए थे क्योंकि वो होता ना कि लास्ट में आप आप लक्ष्मीकांत है तो उसको रिवाइज नहीं कर सकते या फिर स्पेक्ट्रम है तो उसको रिवाइज नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
तो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, खास करके जो BPSC के लिए ज़्यादा ज़रूरी है, तो उन सभी टॉपिक को मैंने एक शॉर्ट नोट्स बनाया था और लास्ट में मैं उसको रिवाइज कर लेता था।
जी।
और करेंट अफेयर्स का जो होता है विजन 365 को मेन सोर्स एज यूज़ करता था, तो उसमें भी जो इम्पोर्टेंट टॉपिक होते थे उसको एक नोट्स बना लेता था।
जी। तो सर बात करें एक क्वेश्चन ना मैं हर इंटरव्यू में बार बार पूछता हूँ कि क्या जो पीसीएस एग्जाम होता है, जैसे Bihar pcs है, वो यूपीएससी की तैयारी के साथ या फिर Bihar pcs की तैयारी के साथ क्या यूपीएससी निकल सकता है, या उनका सिलेबस मैच करता है या फिर उसके लिए अलग पढ़ना है उसके लिए अलग पढ़ना है?
देखिए, अगर जहाँ तक मेरा अनुभव रहा है कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं और यूपीएससी की तैयारी आपकी अच्छी है, तो फिर BPSC करना बहुत मुश्किल नहीं है। वो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट थोड़ा सा एक्स्ट्रा करना पड़ता है Prelims और Mains के लिए। अगर उतना कर लेते हैं तो आपका ईजिली BPSC हो जाएगा। लेकिन आप BPSC पे सिर्फ फोकस हैं तो यूपीएससी फिर बहुत कठिन है।
जी। तो आपने यूपीएससी के भी अटेम्प्ट दिए हैं?
हाँ जी, मैं दिया हूँ।
तो कितने, क्या रिजल्ट रहा उनका?
और मैं Mains लिखा था बट वो इंटरव्यू कॉल तक नहीं आया और फिर बाद में दो तीन सालों से था कि BPSC ही मेन फोकस पे था।
जी। BPSC देना जी। तो सर बात करें जैसे इंटरव्यू की, तो क्या आप इंटरव्यू के लिए अलग से मॉक इंटरव्यू दिए दिए तो कितने हेल्पफुल रहे? और आपने चार बार इंटरव्यू दिया, कभी ऐसा हुआ कि सेम बोर्ड मिल गया हो तो बोला आप तो पिछले साल ही
अ, नहीं, ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं रहा कि सेम बोर्ड मिला है। और इंटरव्यू की तैयारी के लिए मॉक दे लेना चाहिए, उससे आपका बोलने का एक फ्लो बन जाता है, जो हेजिटेशन है वो फिर ख़त्म हो जाता है।
खत्म हो जाए।
तो मैंने मॉक दिए थे, परफेक्शन ias में दिए थे और फिर एक दो जगह और दिए थे।
जी। तो आप न्यूज़पेपर पढ़ते थे?
हाँ, और जब रेगुलर तो नहीं हो पाता है, लेकिन जब Mains रहता था तो मैं न्यूज़पेपर फॉलो करने लगता था।
जी। तो मीडियम क्या था सर?
मेरा हिंदी मीडियम है।
मीडियम था। तो कौन सा न्यूज़पेपर फॉलो करते थे और कितना ज़रूरी है न्यूज़पेपर फॉलो करना? क्योंकि आजकल जो स्टूडेंट होते हैं वो कम ही न्यूज़पेपर फॉलो करते हैं, मोबाइल में देख लेते हैं, मंथली मैगजीन डायरेक्ट आती है करंट अफेयर की, तो वहाँ से।
हाँ, देखिए बहुत आवश्यक तो नहीं है, अगर आप मंथली मैगज़ीन भी पढ़ लेते हैं तो काम वहाँ से हो जाता है, लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो उससे पर्सपेक्टिव थोड़ा ब्रॉड बनता है।
जी।
तो मैं दैनिक जागरण का जो राष्ट्रीय संस्करण है उसको फॉलो करता था।
तो नोट्स बनाया गया आपने इसका?
नहीं, न्यूज़पेपर का नोट्स नहीं बनाता था।
बहुत से लोग बनाते हैं।
हाँ, अगर उनके पास टाइम है बना लेते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन मैं नहीं बनाता था।
जी।
मैं न्यूज़पेपर पढ़ लेता था और फिर विजन की जो मैगज़ीन आती है मंथली, तो उसको फिर एक बार देख लेता
रिवीजन कैसे करते थे आप, डेली, वीकली या फिर मंथली?
था। और वैसा BPSC के लिए तो मैंने कोई प्लान वैसा सेट नहीं किया था। जब एग्ज़ाम आता था तो जो भी मेन सोर्स है और जो मैंने अपने नोट्स बनाए हैं तो उसको मैं रिवाइज कर लेता था।
जी। तो सर जैसे अभी सितंबर में अभी काफ़ी टाइम है, अक्टूबर में एग्जाम होने वाला है BPSC का, तो उसके लिए जो एस्पिरेंट हैं या फिर एक दो बार दे चुके हैं, नए एस्पिरेंट जो पहली बार दे रहे हैं, तो क्या मैसेज आएगा, वो अपनी तैयारी का लेवल कैसे वो अप करें?
देखिए, अभी तीस सितंबर को Prelims होने वाला है, तो ये काफ़ी टाइम है। तो यहाँ से ना Prelims और Mains दोनों को साथ साथ लेकर चलना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जो बच्चे आ, मतलब नए हैं और देने वाले हैं तो उनको एन पढ़ना चाहिए, साथ में टेक्स्ट बुक लक्ष्मीकांत हो गया, स्पेक्ट्रम हो गया, या फिर कल्चर के लिए जो एन का जो इलेवेंथ का बुक है तो उसको पढ़ना चाहिए। तो ये कुछ सोर्स है जो पढ़ के और कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक का जो नोट्स है उसको बना लेना चाहिए, ताकि लास्ट टाइम पे उनको Mains लिखने में आसानी हो।
जी। जी
क्योंकि Prelims और Mains के बीच BPSC का एक पैटर्न रह रहा है ना कि Prelims होने के बाद Mains में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे रहा है, तो अगर पहले से आप Mains के लिए तैयार नहीं है तो फिर दिक्कत आ सकती है।
जी। तो सर बात करें जैसे आपका रिजल्ट आया तो क्या माहौल था, इतने सालों का संघर्ष खत्म हो गया, क्या रिजल्ट के बाद आपका रिएक्शन था, किसने आपको बताया कि हाँ आपका नाम लिस्ट में आ गया, आपने खुद ही देखा, मम्मी पापा का क्या रिएक्शन था?
अब मैंने खुद ही देखा, रिजल्ट आया तो कुछ देर तक मैं अपना <laughs> रिजल्ट नहीं देखा, मैं सोचा कि दोस्तों का पहले देख लेता हूँ, तो एक दो दोस्तों का हो गया, फिर मैंने देखा तो काफ़ी खुशी हुई और वो एक्साइटमेंट ही, वो डर और वो एक्साइटमेंट दोनों एक साथ होता है।
हाँ। जी जी।
और जैसे रिजल्ट आता है तो एकदम से बहुत मन खुश हो जाता है। फिर मैंने पापा को बताया और फिर सब दोस्तों को बताया और फिर सेलिब्रेट किया।
जी। तो सर अभी आपका सिलेक्शन हो चुका, तो इसके बाद और कुछ आपका प्लान है अभी कि बस अब हो गया आप जॉब ही करेंगे?
अभी ज़्यादा सोचा नहीं हूँ, यूपीएससी का भी अटेम्प्ट है तो आगे देखते हैं, ट्राई करेंगे।
जी okay sir, thank you.
Thank you.